अज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने फोन में स्नैपचाट अकाउंट बना रहे हैं या फिर अपने स्नैपचाट अकाउंट को लॉग इन कर रहे हैं या फिर अपने स्नैपचाट अकाउंट का पासवर्ड रीसेट कर रहे हैं तो आपके नंबर पर OTP नहीं आ रहा है या फिर आपके फोन में Snapchat का OTP Receive नहीं हो रहा है तो इसे ठीक कैसे करें तो इसके लिए Snapchat एप से बाहर आईए उसके बाद अपने फोन की Settings ओपन करिए Settings ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है नीचे आने के बाद Apps आएगा इस पे क्लिक करिए उसके बाद ऊपर App Management आएगा या फिर App Manager आएगा या फिर Manage Apps आएगा तो इस पे क्लिक करिए तो जिस भी नाम से आपके फोन में ये आ रहा है इसे आप Open करिए Open करने के बाद आपके फोन के सारे Apps यहाँ पे आ रहे हैं तो अब आपको नीचे आना है तो ये जैसा कि आप देख सकते हैं Snapchat तो इस पे क्लिक करिए उसके बाद Force Stop आएगा इसे Force Stop करिए उसके बाद नीचे Storage या फिर Storage यूसेज आएगा तो इस पे क्लिक करिए उसके बाद Clear Data आएगा यहाँ पे तो Clear Data करिए उसके बाद OK करिए इसका डेटा क्लियर करने के बाद Back आईए फिर से Back आईए इन्ही एप्लिकेशन में नीचे आकर Message आएगा कुछ इस तरीके से यानि कि आपके फोन का Messaging App तो यहाँ पे Message आ रहा है इस पे किलिक करिए Force Stop आएगा इसे Force Stop करिए Storage आएगा नीचे इस पे किलिक करिए Clear Data पे किलिक करिए उसके बाद OK करिए Back आईए और यहाँ पे Permission आएगा इस पे किलिक करिए Allow़ आएगा इसके नीचे Not Allowed आएगा यहां पे अगर SMS की परमीशन आ रही है तो इस पे किलिक करिए अलाव करिए बैक आईए फिर से बैक आईए और यहां से बाहर आने के बाद अब अपने फोन में प्ले स्टोर उपन करिए उसके बाद उपर आपको सर्च करना है स्नैप चैट और चेक करिए अगर यहां पे कोई अपडेट आया है तो आप इसे अपडेट जरूर करिए और चेक करिए अगर यहां पे कोई अपडेट आया है तो आप इसे अपडेट जरूर करिए जैसे कि फिलहाल कोई अपडेट यहां पे नहीं आया है तो अब अपने फोन को बंद करके चालू करिए यानि कि रिस्टार्ट करिए उसके बाद चेक करिए अब आपका स्नैपचैट पर OTP आ जाएगा अगर नहीं आएगा तो स्नैपचैट को डिलीट करिए उसके बाद फिर से डाउनलोड करिए तो जैसे की हमारा OTP आ चुका है तो इस तरीके से आप ये प्रॉबलम ठीक करें वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें